सो, कहा जाता है कि SIP mutual fund एक मुनाफे का सौदा होता है, लेकिन my dear friends, मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ ऐसे फंड्स बताने वाला हूं कि अगर गलती से आपने ये ले लिए होते ना कुछ साल पहले, पांच साल पहले, सात साल पहले, तो आज इसका रिटर्न एफडी से भी कम होता। जी हां, तो Mutual Funds सही हैं, लेकिन सारे Mutual Fund सही नहीं है। आज वीडियो में इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लोग क्या गलतियां करते हैं Mutual Fund आने से पहले, जो उनको पता चलता है पांच साल बाद, सात साल बाद, आठ साल बाद, वो गलतियों के बारे में बात करने वाले हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके प्यारे प्यारे क्वेश्चन लेंगे, देखते हैं किसका क्वेश्चन होने वाला है। तो सबका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। जी हां, SIP नहीं है मुनाफे का रास्ता अगर आपने ये कुछ फंड्स ले लिए। चलो उसके बारे में डिस्कस करेंगे, डिटेल व्यू करूंगा। लेकिन सबसे पहले ये चीज समझो कि Mutual Fund में आने से पहले जो 99% लोग गलती करते हैं, और as a investor, as a follower, मैं आपको यही चाहूंगा सर, आप प्लीज ये गलती मत करना, क्योंकि मैं आपको एग्जाम्पल के तहत समझाना चाहूंगा। जो डिस्कशन आप लोगों से होता है मेरा, जब भी पोर्टफोलियो को लेके बात होती है, तो ये सारी चीजें सामने आते हैं, उसी प्रश्न को लेके मैं सामने हूं। पहला, पहला पॉइंट है कि सर नया फंड है, अच्छी कंपनी है, सारे पैसे इन्वेस्ट कर देता हूं। कुछ लोगों का स्क्रीनशॉट भी मैं आपको बता सकता हूं। ऐसे लोगों का मैसेज आया कि सर नया एनएफओ आ रहा है, रिटर्न अच्छा दे सकता है, मैं काम करो एक लाख रुपए डाल देता हूं। काफी लोग ऐसा करते हैं। तो सर सारी कंपनियों को लेकर मैं ऐसा नहीं कहता, बहुत कंपनी कंपनी होती है जिनमें मौका होता है निवेश करने का। अगर आपने नई कंपनी में निवेश कर दिए, वो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। हो सकता है आने वाले समय में कंपनी परफॉर्म ना करे, अच्छा रिटर्न ना दे, फिर आपको हटाना पड़ेगा। तो पहली गलती नहीं करना है। दूसरी गलती सर, डायरेक्ट वर्सेस रेगुलर, बहुत लोगों को नहीं पता। अब मैं उसके लिए ना ये स्क्रीन शेयर कर रहा हूं। Mutual Fund दो तरीकों से हम करते हैं। एक बंदा पांच हजार रुपए की SIP करता है, देखो दोनों में कितना अंतर होता है। एक बंदा डायरेक्ट Mutual Fund कर रहा है, एक बंदा Mutual Fund कर रहा है यहां से या यहां से, दोनों का इशारा समझ जाओ आप लोग मैं क्या कहना चाह रहा हूं। एक बंदा खुद की स्टडी करके, खुद की अंडरस्टैंडिंग करके निवेश कर रहा है, पांच हजार रुपए के SIP प्रति महीने फॉर पच्चीस सालों के लिए निवेश कर रहा है। तो एक बंदा जो इनके माध्यम से निवेश कर रहेगा उसकी वैल्यू आ रही है एक करोड़ थर्टी सिक्स लाख पच्चीस साल बाद। और वही बंदा अगर खुद की स्टडी करके, खुद की अंडरस्टैंडिंग समझ के अगर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो उसकी वैल्यू हो रही है 1.64, मतलब यहां लगभग 30 लाख का डिफरेंस my dear friend. कितना? 30 लाख का डिफरेंस आ रहा है। अगर इस अंतर से आपको कोई असर नहीं होने वाला तो सर आपको जहां मर्जी वहां इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बाकी जो लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको मैं बता रखा हूं कि इन्वेस्टमेंट कहां करोगे तो ज्यादा फायदा होगा। ये चीज हमने ये पॉइंट कवर कर लिया, हमने पहला पॉइंट कवर कर लिया ये वाला, दूसरा पॉइंट कर लिया डायरेक्ट रेगुलर का। तीसरा पॉइंट है, काफी लोग जो होते हैं ना पास्ट ईयर का रिटर्न देख के इतने खुश हो जाते हैं कि सर पिछले एक साल का रिटर्न बहुत अच्छा था। संदीप भाई सुन रहे हो, एक साल का रिटर्न बहुत अच्छा आया है, मैं इसमें निवेश करने जा रहा हूं। मैं आपको उनका नतीजा बताता हूं। चाहिए उदाहरण, एग्जांपल चाहिए? सर एग्जांपल दिखाना तो मुझे लगता है बहुत अच्छा लगता है मुझे कि आप लोग को जब एग्जांपल के माध्यम से मुझे समझाना होता है। अब ये देखो, मैंने एक ग्राफ आपके सामने ला रहा हूं, आप ये तीनों का ग्राफ समझना, ठीक है ना। और ये तीनों का जो फंड का रिटर्न है ना, आप देखना। सबसे पहले ये एक फंड है, उसका पिछले छह महीने का रिटर्न देखना, छह महीने में 35% का रिटर्न, एक साल में 86% का रिटर्न। जो लोग ना आ, साल देख के आते हैं कि पिछले एक साल में रिटर्न बहुत अच्छा उनके लिए है, एक साल में 86% का रिटर्न, लेकिन पिछले एक महीने में इस फंड का minus two point eight nine percent return आया है। क्या ये आप झेल सकते हो? अगर आप ये झेल सकते हो तो सर बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन अगर आप नहीं झेल सकते तो मैं आपको चाहूंगा कि सर पिछले एक साल का रिटर्न देख के कभी भी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में आपको एंट्री नहीं करना चाहिए। अब बोलोगे सर सर कौन सा फंड है यार, दिखा तो दो। चलो इसके बारे में दिखा देते हैं कौन सा फंड है। चलो ये फंड का नाम है, जी हां, HDFC defence fund regular direct plan growth है। वो आप देखो इसका लास्ट वन मंथ का minus two point eight nine, last one year का eighty six point two eight and last six month का 35.43। ये डिफरेंस आया है। ये जब फंड नए नए होते हैं शुरू में परफॉर्मेंस बहुत तेज होती है, तो पास्ट का रिटर्न देख के, खासकर एक साल का रिटर्न देख के आपको म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में कदम नहीं रखना है। इन बातों का आपको बहुत बहुत ध्यान रखना होगा, राइट। सो ये चीजें आपकी क्लियर हो गई। चलो अब देखते हैं कि और अगला रीजन क्या होता है। I think इस पे, क्योंकि ये ऐसा पॉइंट था ना, इस पॉइंट पे काफी लोग अटक जाते हैं और जब उनसे बात होती है तो लोग कहते हैं कि सर गलती हो गई, पहले नहीं पता था, अब पता चला है। तो पास्ट वन का रिटर्न और जो ये सोचते हैं कि सर केवल पॉजिटिव रिटर्न होगा लाइफ टाइम, तो कहो बहुत लोग ऐसे होते हैं कि म्यूचुअल फंड मतलब जिंदगी भर पॉजिटिव रिटर्न मिलेगा। अरे भाई, मार्केट में जब करेक्शन होगी, मार्केट में गिरावट होगी, आपका म्यूचुअल फंड भी गिरेगा। ध्यान रखना, अगर आपके अंदर जज्बा है, आपके अंदर पेशेंस है कि नहीं नहीं मार्केट गिरावट में भी म्यूचुअल फंड गिर सकता है, तो मैं आपको यही कहूंगा सर बहुत अच्छी इंडस्ट्री में हो, welcome to the mutual fund industry. लेकिन नहीं हो सर, मामला गंभीर है, तब आपको यहां चेंज होना पड़ेगा। म्यूचुअल फंड में आने से पहले ये लोग 99% लोग गलतियां करते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि ऐसे कौन से फंड हैं लिटरली अगर आपने वहां निवेश कर लिया होता तो लिटरली आपका बहुत नुकसान होता रहता अभी तक। तो मैं आपके लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करूंगा और स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद सीधे मैं ग्रो एप्लीकेशन पे जाऊंगा और वहां मैं कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा। रिकमेंडेशन मेरी तरफ से नहीं है कि ग्रो यूज करो, आप स्टॉक कोई भी एप्लीकेशन यूज कर सकते हो। मुझे ऐसा लगता है कि म्यूचुअल फंड में डायरेक्ट यूज होना चाहिए, डायरेक्ट आप इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए। सो आपके सामने देख सकते हैं ये जो फंड है Invesco India, Invesco global consumer trends of fund की बात करेंगे।
अभी तक इसने माइनस फोर पॉइंट टू जीरो का रिटर्न दिया। लास्ट थ्री इयर्स की बात करें minus six point eight two percent का रिटर्न। लास्ट वन ईयर से थोड़ा सा इंप्रूवमेंट चालू हुआ है, लेकिन ओवरऑल देखना बहुत जरूरी है। ऐसे Mutual Fund आपको पकड़ना चाहिए, ओवरऑल अच्छा रिटर्न दे। तो ये फंड के आप देख सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर मैं हमेशा कहता हूं सर, कोई भी अट्रैक्टिव फंड हो, रिटर्न भले 100% हो, फंड साइज जरूर चेक करो, सामने है फंड साइज देखो दो सौ पचासी करोड़ का फंड साइज है, जरूर चेक करो। होल्डिंग जरूर चेक करो कि होल्डिंग अच्छी कंपनी में होना चाहिए, कम से कम 25, 50, 70, 80 कंपनियों में होल्डिंग होना चाहिए, अगर वो थेमेटिक फंड नहीं है तो, क्योंकि थेमेटिक फंड होते हैं 22, 20, 22 कंपनी में निवेश करते हैं। लेकिन अगर कोई स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, मल्टी कैप हो, लार्ज कैप हो, सर होल्डिंग जरूर देखो। ये पहले फंड के बारे में बात करो, इस फंड का रिटर्न बहुत अच्छा नहीं आया है। दूसरे फंड के बारे में बात करना चाहूंगा, जी हां, वो है Franklin India feeder Templon European opportunity fund direct growth. ये भी Mutual Fund की कैटेगरी है, लेकिन लोग क्या होते हैं कि सर लास्ट वन ईयर का रिटर्न 22% आया है तो इस फंड में निवेश कर देते हैं। लेकिन इस फंड का आप देखो ओवरऑल इस फंड ने 2.18% दिया है। अगर आपने गलती से यहां निवेश किया होता तो आज बहुत बुरी तरह हालत होती आपके पैसों की। तो ऐसे फंड में बहुत ध्यान से आपको निवेश करना चाहिए। पिछले पांच सालों का डेटा देखोगे 5.40%, लास्ट थ्री इयर्स में देखो तो 4.63%। तो ऐसे अब इसकी होल्डिंग चेक करो, फंड साइज केवल 16 करोड़, होल्डिंग केवल 1। तो आप समझ रहे हो मेरा इशारा क्या है कि आपको क्या-क्या चीजें देखना बहुत जरूरी है। हमने दो फंड के बारे में चर्चा कर लिया, अब हम बात करते हैं तीसरा फंड, वो है हमारा Edelweiss greater China equity offshore fund direct growth. अब इस फंड के बारे में देखो, पिछले पांच सालों का 7.41%, तीन सालों का रिटर्न 6.03%, ओवरऑल 9.86% रिटर्न दिया है पिछले 12, 13, 14 सालों में। तो इस फंड से भी दूर रह सकते हो। फंड साइज अच्छा है, लेकिन इसका हमें पास रिकॉर्ड भी देखना बहुत जरूरी है। 1244 करोड़ का फंड साइज है, राइट। लेकिन आप देखो इस फंड का होल्डिंग, होल्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है सर। होल्डिंग नहीं देखो ये गलती कर जाओगे। केवल एक स्टॉक्स की होल्डिंग रख रहे हैं जो बहुत रिस्की है, ठीक है। हमने ये चीज चेक कर लिया। अब हम लास्ट में आते हैं जो हमारा एक इंपॉर्टेंट फंड है, DSP world agriculture direct plan growth. नाम देख के लोग बोलेंगे यार एग्रीकल्चर फील्ड से होगा, इक्विपमेंट्स की बात करें, फर्टिलाइजर्स की बात करें, गवर्नमेंट का इनिशिएशन की बात करें, इसमें लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है my dear friends. आप चेक कर सकते हो ओवरऑल 4.14% का रिटर्न और पिछले पांच सालों में 3.5% का रिटर्न, लास्ट थ्री इयर्स में 5.31 का परसेंट, पिछले छह महीनों में 5.77% का रिटर्न और 2.03% का रिटर्न आप देख सकते हो। 12 करोड़ का फंड साइज। और आप एक चीज देखो, न्यू इन्वेस्टमेंट इस फंड में बंद कर दी गई है, SIP या लमसम कोई भी। तो सर इन चीजों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर फंड का साइज छोटा होता है तो सर इन्वेस्टमेंट भी बंद की जा सकती है।
आपके पैसे भी रोक दिए जा सकते हैं। इन चीजों का बहुत आपको ध्यान रखना होगा। और जब भी इन्वेस्टमेंट के लिए फंड चुनो, इंपॉर्टेंट है कि कौन से फंड आप ले रहे हो, जिसके लिए ऑलरेडी मैं पोर्टफोलियो लोगों के बहुत अच्छे से डिजाइन कर रहा हूं, काफी बातें भी होती है लोगों से, डिस्कशन भी होता है, तो करवा सकते हो। व्हाट्सएप नंबर है, बहुत ही बेसिक कंसल्टेंसी मेंशन है, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप मैंने डाल दिया है, आप वहां चेक कर सकते हो। चलो आपके क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है सर हमारा है the executor, sir please review my portfolio, age 38 है और 20 इयर्स का होराइजन है, टारगेट 2 करोड़ है। बहुत अच्छी बात है, टारगेट मेंशन है यहां, जो अच्छी बात है, आपने टारगेट पहले ही मेंशन कर दिया है, 20 इयर्स का है। अब देखो इनके फंड्स क्या है, क्योंकि देखो सिंपल सी बात है, टोटल अगर आप काउंट करते हो 13,000 प्रति महीने आ रहा है, जो अच्छी बात है। 13,000 प्रति महीने अगर आप 20 सालों के लिए इन्वेस्ट करोगे 2 करोड़ का टारगेट बनता है। अगर आपको 15% का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल रहा है तो यहां आराम से बनता है। अब स्मॉल कैप की बात कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट उन्होंने स्मॉल कैप फंड लिया है। मैं यहां कहूंगा कि आपके पास 3 स्मॉल कैप फंड है, आप चाहो तो यहां bank of India small cap fund को एक्सक्लूड कर सकते हो और इसका जो भी अमाउंट है आप इसमें एड ऑन कर सकते हो। 500 इसमें ऐड कर सकते हो, 500 इसमें ऐड कर सकते हो, दोनों को चल सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यहां अब नेक्स्ट है Parag Parikh flexi cap 2000, quant large and mid cap आपने लिया है। देखो इसीलिए मैं ये बोलूंगा कि आपको बेटर रहेगा कि ये दो फंड जरूर फॉलो करो, बाकी इसको इन तीनों में से कोई दो कर लेना, ठीक है। तो हमने पराग पारिख फ्लेक्सी कैप किया, क्वांट लार्ज कैप फंड कर लिया, Motilal Oswal Nifty 150 index fund, SBI contra fund, सारे फंड बहुत बढ़िया है, रिटर्न भी ठीक ठाक बन सकते हैं लॉन्ग टर्म में, आपको इसमें कंटिन्यू रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है सर संदीप जी, 49 इयर्स एज है मेरी, टारगेट 7 करोड़ का टारगेट है 2033 में, अभी 24 चल रहा है तो लगभग मान के चलो 6, लगभग 9 साल। अब 9 सालों का जो अगर टारगेट है तो सर मैं तो यही कहूंगा कि अगर आप प्लानिंग कर रहे हो यहां इन्वेस्टमेंट की, आप कह रहे हो सर कि 1 लाख पर मंथ कर सकते हो, देखो अगर 8-9 सालों में ही कम से कम आपको 7 करोड़ चाहिए, यहां आपको ना कम से कम 3 लाख रुपए प्रति महीने निवेश करना होगा। मैंने आपके पीएफ को इंक्लूड नहीं किया है, आपका जो भी पीएफ है वो 7.1% इतना मिलता है तो वो चलता रहेगा, मैंने इंक्लूड नहीं किया। लेकिन अगर आपको ये टारगेट चाहिए तो सर कम से कम 3 लाख पर मंथ इन्वेस्टमेंट करना होगा। इसका अगर आपको पोर्टफोलियो बनवाना होगा तो व्हाट्सएप नंबर है मेरा, आप, आप जरूर पिंग कर सकते हो, ठीक है। चलो मंथली SIP का देख लेते हैं एक बार। Quant small cap, Nippon small cap लिया है, बंधन स्मॉल कैप लिया, तीन स्मॉल कैप उन्होंने लिया है। मिड कैप की बात करें तो quant mid cap, Motilal mid cap, ये दो मिड कैप लिया है। अगर ऑलरेडी आपने मिड कैप यहां लिया है तो मैं क्वांट बोलूंगा आप बेटर है कि इसके जगह पे आप एचडीएफसी का मिड कैप ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि क्वांट ऑलरेडी आपने एक एएमसी उठाया है तो क्वांट यहां एचडीएफसी मिड कैप ले लो, बाकी ठीक है। आईसीआईसीआई ब्लू चिप फंड है, And ICICI equity and debt fund ten thousand का है। तो अगर आपकी एज 40 है तो डेफिनेटली मैं चाहूंगा कि एक डेट फंड का इंस्ट्रूमेंट साथ में रहे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी क्योंकि ऑलरेडी आपने स्मॉल कैप ले रखा है, इन तीनों में से यही कहूंगा कि आपको क्वांट मिड कैप इसमें रखना और इन तीनों में से आप चाहो तो दो कर सकते हो, एक हटा सकते हो। तो क्यों, सिंस हमने क्वांट मिड कैप हटा दिया है यहां, तो आप क्वांट स्मॉल कैप रहने देना। बंधन स्मॉल कैप को यहां हटा सकते हो, इसका अमाउंट जो आठ है ये चार इसमें ऐड कर सकते हो, चार इसमें ऐड कर सकते हो, राइट। बाकी आपका फंड बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक ठाक है, थोड़ा रिस्की फंड कह सकते हैं, लेकिन अगर आपने टारगेट लॉन्ग टर्म का टारगेट लिया है डेफिनेटली आपका अच्छा बन सकता है। कम से कम यहां दस साल का टारगेट मैं कहूंगा लेने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं सर। गोल है एक करोड़ पंद्रह सालों में, पंद्रह से बीस सालों में पांच हजार के SIP करना चाह रहे हो। देखो पांच हजार के SIP करोगे कम से कम आपका अस्सी लाख तक बन सकता है आने वाले, अगर हम बात करते हैं किसमें, आने वाले बीस सालों के लिए। तो अगर फाइव थाउजेंड के SIP बहुत सिंपल है, काफी लोगों को मैंने बता चुका हूं, कोई भी स्मॉल कैप फंड ले सकते हो। स्मॉल कैप फंड में टू थाउजेंड डाल दो, एक मिड कैप फंड ले लो, मिड कैप फंड में टू थाउजेंड डाल सकते हो, और एक चाहो तो आप फ्लेक्सी कैप फंड ले सकते हो जिसमें आप वन थाउजेंड डाल लो। Small cap mid cap complete discussion में लगातार बताता हूं कि कौन से फंड ले सकते हो, मुझे लगता है डाउट नहीं होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं सर। नमस्कार, रंजन कुमार जी का क्वेश्चन है, तीस साल मेरी एज है, गोल पंद्रह साल में एक करोड़ बनाने का है। पंद्रह साल में एक करोड़ मतलब पंद्रह हजार के SIP आपको करनी ही करनी होगी सर। आप लगातार बारह हजार की कर रहे हो, यहां आपको प्लस थ्री थाउजेंड रुपीज आपको इंक्रीज करना होगा। चलो आपके फंड देख लेते हैं। एसबीआई ब्लू चिप उन्होंने दो हजार किया, निप्पॉन इंडिया लार्ज कैप में वन थाउजेंड किया है, एसबीआई निफ्टी इंडेक्स फंड में उन्होंने किया है, एंड क्वांट्रा डायरेक्ट प्लान। तो मैं कहूंगा कि सर इन दोनों अमाउंट को आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। एसबीआई निफ्टी इंडेक्स और एसबीआई क्वांट्रा दोनों में आप चाहो तो दोनों में से किसी एक को इंक्लूड करो और ये टू थाउजेंड वहां डालो, चलेगा, ठीक है। अब देखो आप यहां क्वांट स्मॉल कैप भी आपने लिया है, निप्पॉन का स्मॉल कैप फंड लिया है, दोनों चलने देना है, कोई दिक्कत नहीं है। और SBI Nifty 500 next plan SIP, कोई दिक्कत नहीं, आपका बढ़िया है। आप बस इस दोनों के जगह पे एक कर सकते हो, मॉडरेट रिस्क लेके आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो इस तरह आपका पोर्टफोलियो पूरी तरह ठीक ठाक दिख रहा है। तो my dear friends, आज की वीडियो में आपने जरूर देखा कि देखो यार, अगर एक गलत फंड का चुनाव करते हो आप तो देखो लॉन्ग टर्म में कितना नुकसान हो सकता है, क्या क्या चीजें देखना बहुत जरूरी है, इन चीजों को हमेशा नोट रखना। और यस, चैनल को फॉलो कर लेना, यानी इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब भी कर लो, Telegram ज्वाइन कर लेना, बहुत कुछ इंफॉर्मेशन वहां लगातार मिलना जारी है जो एक पेड ग्रुप में होता है, तो प्लीज ज्वाइन कर लेना। स्टॉक्स की इंफॉर्मेशन, Mutual Funds की एंड कुछ एनालिटिकल इंफॉर्मेशन भी लगातार मिल रही है, जरूर ज्वाइन कर लेना, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। कमेंट करते रहना, ज्यादा कमेंट रहो करोगे तो प्रोबेबिलिटी होगी आपके क्वेश्चन को पिक करने का, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय।